इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं भारत में यूरोपीय कंपनियों के आगमन की बात करेंगे हम। लेकिन इस पूरे वीडियो का फोकस जो है, जो मेन फोकस है, वो मेरा ये रहेगा कि आप लोगों को जो लोकेशन है वो पर्टिकुलर लोकेशन मैं आप लोगों को मैप पर बताऊंगा और इसका इम्पोर्टेंस भी आप लोगों को बताऊंगा कि आप जब आप हिस्ट्री पढ़ते हैं, जैसे हम मॉडर्न हिस्ट्री, अभी जो ये वीडियो है ये मॉडर्न हिस्ट्री का है, लेकिन हम इसको मैप के थ्रू कैसे पढ़ें और मैप के थ्रू पढ़ने का क्या एक फ़ायदा है। तो बड़ा फ़ायदा जो है वो ये है कि हमें चीज़ें पिक्चराइजेशन हो जाती हैं, हमें चीज़ें याद हो जाती हैं, एक हमारे दिमाग में एक एक तरह का एक खाका बन जाता है और वो बहुत दिनों तक हमारे दिमाग में रह जाता है। आप लोगों को अभी मैं सजेस्ट करूँगा कि आप कम से कम आपके पास में एक अच्छा बड़ा मैप हो, अगर नहीं भी है तो काफ़ी सारे ऐप्स हैं मोबाइल्स में फ्री, तो आप उन्हें क्या कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि भारत में जो यूरोपीय कंपनियों का आगमन था वो क्यों हुआ, ठीक है। तो उसमें सबसे पहला जो एक हम कहें इम्पोर्टेंस थी, वो चीज़ थी, इम्पोर्टेंट चीज़, वो थी कॉन्स्टेंटिपोल। जब हम बोलें तो कॉन्स्टेंटिपोल क्या हो गया था, वहाँ पे आ, तुर्क तुर्कों का अधिकार हो गया था। अब जो कॉन्स्टेंटिपोल है उस पर तुर्कों का जो अधिकार है वो हो गया, तो इससे क्या फ़र्क पड़ता है, पूरी दुनिया में क्या फ़र्क पड़ेगा, तो मैं आपको एक बार मैप दिखा देता हूँ। तो ये है आपका वर्ल्ड मैप। अगर हम जहाँ फोकस करें, जहाँ से लोग हमारे पास मीन्स इंडिया आए हुए थे, तो आप देखिए कि ये है आपका स्पेन और ये है आपका फ्रांस और ये है आपका यूनिया यूनाइटेड किंगडम, या आप कहें इसे ब्रिटेन या इंग्लैंड, ठीक है, उस टाइम। तो इस तरह से यहाँ पे ई हो गया आपका, ये एफ हो गया आपका, ये स्पेन हो गया आपका, और ये जो पार्ट है आपका ये हो गया आपका पुर्तगाल, ठीक है। तो ये पी एस एफ ई आपको क्या करना है, याद रखना है, क्योंकि मैप में इसी तरह से मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो कॉन्स्टेंटिपोल जो है उसे आपको दिमाग में रखना है, वो है आपका यहाँ पर। अगर प्रेजेंट डे देखा जाए तो कॉन्स्टेंटिपोल का जो आज की डेट में नाम है वो हो गया आपका इस्तांबुल। और जो ऑटोमन एम्पायर था यहाँ से, तो टर्की ने क्या कर दिया था, जो कॉन्स्टेंटिपोल था या हम कहें इंस्टा इस्तांबुल आज की डेट में है, तो कॉन्स्टेंटिपोल पे क्या कर लिया था उसने, अधिकार कर लिया था टर्की ने। अब ये जो पूरा जो एरिया है ये कहीं ना कहीं एक तरह से इन लोगों के लिए जो इधर से आया करते थे, आया जाया करते थे या व्यापार किया करते थे चाइना में, इंडिया में, तो वो क्या कर दिया, बंद कर दिया। इन सभी लोगों के लिए क्या हो गया था, बंद हो गया था। तो पहला रीज़न तो ये था कि अब इन लोगों को क्या करना है, बाकी रूट्स ढूंढने हैं। अब अगर आप इसे खाली किताब में पढ़ेंगे तो क्या होगा कि आप इसे बहुत अच्छी तरीके से याद नहीं रख पाएंगे। अब आप इसके नीचे देखिए, इसको मैं थोड़ा सा जूम इन कर देता हूँ। तो आप देखिए यहाँ से हम क्या कर रहे हैं, यहाँ से हमें आना पड़ेगा, या तो हमें इस रास्ते यहाँ आना पड़ेगा, या तो हमें यहाँ से जाके हम इंडिया में गए, और या तो हमें ऊपर से आना पड़ेगा, ठीक है। यही हमारे पास में रास्ते बचते हैं। तो अब कौन-कौन लोग कहाँ-कहाँ से आए और किस तरह से उन्होंने कौन सी चीज़ों को फाइंड आउट किया। और कई लोग आना तो इंडिया चाहते थे, लेकिन कुछ लोग इधर को मिसगाइड हो गए, कुछ लोग नीचे चले गए, ठीक है। तो इन सारे सभी का जो हम मैप में देखेंगे प्रॉपर तरीके से, वो कहाँ कहाँ पर आए, किस किस तरीके से उनका रास्ता रहा और कौन-कौन वो लोग थे। तो चलिए फिर से वापस चलते हैं अपने notes में। एक रीज़न मैं आप लोगों को बता चुका हूँ कि जो फर्स्ट रीज़न था वो मैंने आपको बताया कि जो कॉन्स्टेंटिनोपल था वो तो आप लोगों का क्या हो गया, आ, टर्की ने क्या कर दिया, तुर्कों ने उसको अपने कब्जे में ले लिया था। अब जो दूसरा रीज़न है कि लोग यहाँ क्यों आना पसंद कर रहे थे या लोग नई नई जगह एक्सप्लोर क्यों कर रहे थे, तो उसका रीज़न ये भी था कि बहुत अच्छी तरीके से क्या होने लग गए थे, नाव वगैरह बड़ी बड़ी नावें बनने लग गई थी और हम कहें कि नौ परिवहन में बहुत अच्छे से क्या हो रहा था, डेवलपमेंट हो रहा था। तीसरा जो रीज़न था वो था आपका पुनर्जागरण का। और पुनर्जागरण लोगों के अंदर नई जागृति आ रही थी, लोग चीज़ों को एक्सप्लोर करना चाह रहे थे और जानना चाह रहे थे, दुनिया के दूसरे इलाकों को जानना चाह रहे थे। तो जो पुनर्जागरण था वो भी इसका रीज़न था। तो पहला हो गया कॉन्स्टेंटिनोपल पर आपका तुर्की का जो था, तुर्कों का क्या हो गया था, अधिकार हो गया था। दूसरा हो गया कि जो आ, हमारी नावें थी वो बड़ी और डेवलप्ड हो चुकी थी। और तीसरा था हमारा जो पुनर्जागरण था, या इंग्लिश में हम बोले तो रिनेसा। अगर आप लिटरेचर पढ़ रहे हो तो जो रिनेसा था उसका बड़ा इम्पैक्ट था इस चीज़ पर कि लोग आना शुरू हो गए थे। उसके बाद में अगला जो था, इंडिया ही क्यों लोग आना चाहते थे। इंडिया आने के पीछे एक रीज़न ये था कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा धन था और रिचेस की कोई कमी नहीं थी, तो इसलिए लोग यहाँ पर आना चाह रहे थे। भारत में कहीं ना कहीं व्यापार करने के उद्देश्य से ही सारे लोग आए थे। तो ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा जो मैप में मैंने आप लोगों को बताया था कि ये आपका इंग्लैंड हो गया, ये फ्रांस हो गया, स्पेन हो गया, यानी पुर्तगाल हो गया। अगला जो है वो ये है कि यूरोप और एशिया के जो व्यापार पर वेनिस और जेनेवा के व्यापारियों का अधिकार हो गया था और एशिया का अधिकांश व्यापार अरब वासियों के हाथ और भूमध्य सागर और यूरोपीय व्यापार इटली वालों के हाथ में था। तो अगर आप इस इलाके को देखेंगे मैप में, तो ये जो इटली था, इटली था या यहाँ पे अरब इधर के जो भी अरब थे तो उन, उनका क्या हो रखा था, अधिकार था इस साइड को, ठीक है। तो इस साइड से वो इजीली जा आ सकते थे। और जो इंग्लैंड था या फ्रांस था या पुर्तगाली थे या स्पेन थे, उन लोगों को आने जाने में क्या होती थी, यहाँ से ये लोग दिक्कत कर रहे थे। तो आप लोगों को बिल्कुल क्लियर हो गया होगा कि ये लोग खुद कमाना चाह रहे थे। यहाँ पे आप लोगों का इटली है, ठीक है, इटली आपने बार बार सुना होगा, तो इटली का, तो इसीलिए मैं आप लोगों को कह रहा हूँ कि मैप जो है वो आप लोगों को प्रॉपर देखते रहना है। अगर आपको हायर लेवल की स्टडीज़ में इंटरेस्ट है या आप हायर स्टडीज़ करना चाहते हैं इस पर्टिकुलर फील्ड में, चाहे हिस्ट्री आप जानना चाह रहे हैं चाहे आप ज्योग्राफी जानना चाह रहे हैं। तो यहाँ से होता है कहानी शुरू कि आपने फेमस जो नेम है वास्को डिगामा। तो वास्को डिगामा एक्सप्लोरर था और वो पुर्तगाल से आया था, ये है आपका। और इसके साथ में वास्को डिगामा के साथ साथ अब आपको याद रखना है बार्टोलोम्यू डियास। तो सिंपली आपको डियास याद रखना है। और वास्को डिगामा जब यहाँ आया था, इंडिया आया था, तो आपको ये याद रखना है कि उसके हाथ में एक दिया था। इस तरह से आपको क्या करना है, दिया बना लेना है एक। और जो वास्को डिगामा है वो क्या कर, क्या लेके आया था, अपने हाथ में एक दिया लेके आएगा। तो, तो आपको दोनों याद हो जाएंगे। आ, तो चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पे आप लोगों को ध्यान रखना है कि 1988 में तो कौन आया था आपका, फोर्टीन नाइन्टी एट, फोर्टीन नाइन्टी एट ये इंडिया में आया था। और इसके बाद ये लगभग नाइन फिफ्टीन जीरो फाइव में भी यहाँ पर आया था। आपको ये भी याद रखना है। बाद में भी ये आया था, दो बार ये यहाँ पे आया था। तो 98 हमें ज़्यादातर पूछा जाता है कि कब आया था सबसे पहले, तो वास्को डिगामा 1498 में आया था। ये 1488 में इसने यात्रा की थी, लेकिन अब डियास को अगर आप देखेंगे तो डियास यहीं तक आ पाया था। ये देखिए, डियास पुर्तगाल से चला और यहाँ से डियास। तो मैंने ये चीज़ें आप लोगों को इसलिए मैप में क्लियर करवाई थी कि आपके दिमाग में एक आइडिया रहे कि कौन सा कहाँ पर है। आ, ये जो मैंने मार्क बनाए हैं यहाँ पर या इनकी आ, जो बाउंड्रीज़ बनाई हैं वो बहुत परफेक्ट नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने कोशिश की है कि ये परफेक्ट रहें। वास्को डिगामा अपने हाथ में दिया लेके यहाँ पे आया था, लेकिन दिया यहीं पर बुझ गया था। इस तरह से आप लोग याद रख सकते हैं इसको। तो 1486 में वो लगभग यहाँ पर पहुँचा था। और फोर्टीन नाइन्टी सेवन, ध्यान दीजिए कि 1497 में वो लगभग यहाँ पर था और फिर उसके बाद वो यहाँ से आ, इंडिया में एंटर होता है। इसके साथ में आप लोगों को एक चीज़ या, और याद रखनी है कि जो किंग जॉन सेकंड था, तो स्टोरी इस तरह से भी आप लोगों को याद रखनी है कि जो एक्सप्लोरर होते थे उन्हें यूजुअली इतना इतना ज़्यादा, क्योंकि उस टाइम पे बहुत इजी नहीं था ये यात्राएं करना और बहुत खर्चा होता था, तो उसमें जो किंग्स होते थे वो नए रूट्स ढूंढने के लिए क्या करते थे, इन लोगों को फंड करते थे।
तो जो किंग जॉन सेकंड था उसने इन दोनों को भेजा था, बार्टोलोमेओ डियास और दूसरा वास्को डिगामा को। नेक्स्ट अगर हम देखें तो स्पेन से कौन-कौन आए थे, तो स्पेन से आपको याद रखना है कि पहला है आपका क्रिस्टोफर कोलंबस, ये था इटालियन, ध्यान दीजिए ये था कहाँ का, इटली का था, लेकिन इसे भेजा किसने था, King Ferdinand and Queen Isabella, इन दोनों ने स्पेन, स्पेन वाले इसको फंड कर रहे थे। तो कई बार ये पूछा जाता है कि क्रिस्टोफर कोलंबस कहाँ से आया था, तो वो स्पेन से आया था, लेकिन वो कहाँ का रहने वाला था, वो था आपका इटली का। फ्रांसिस्को वास्केस डी कॉर्नाडो, ये, ये भी आपका स्पेन से आया था, और फर्डिनेंड मैगेलन ये पुर्तगाल का था, लेकिन आया किसके लिए था, स्पेन ने इसको क्या किया था, फंड किया था। अब देखते हैं कि कौन से कहाँ कहाँ तक ये लोग आए थे। तो देखिए जो स्पेन से आया था तो मैगेलन, मैगेलन ने क्या किया कि वो आना तो किधर को चाह, चाह रहा था, आना तो यहाँ से आना था उसे, ध्यान से दी, ध्यान दीजिए कि उस, वो चाहता तो इधर से भी आ सकता था। इस पॉइंट को, जो ये वाला पॉइंट है, इसे केप ऑफ गुड होप बोला जाता है। क्यों बोला जाता है केप ऑफ गुड होप? क्योंकि यहाँ के बाद लोगों को होप होती थी, काफ़ी अच्छी होप होती थी कि वो काफ़ी अच्छी चीज़ें उन्हें मिलेंगी, अच्छा सा बिजनेस होगा, इसलिए भी इसे केप ऑफ गुड होप बोला जाता है। लेकिन साथ में यहाँ पर अगर आप इस पॉइंट पे देखेंगे तो यहाँ पे एक जगह है, उसका नाम है केप, ठीक है, केप टाउन, केप, तो केप जगह का नाम था, इसलिए इसको केप ऑफ गुड होप बोला जाता है। अभी मैं आगे आप लोगों को बताऊंगा। तो जो मैगेलन है, मैगेलन 1519 में यहाँ से शुरू हुआ है, ध्यान दीजिए, और यहाँ से जाता हुआ वो अमेरिका के नीचे से गया है, ठीक है, प्रशांत महासागर में, प्रशांत महासागर से वो आगे निकला है, तो यहाँ पे वो 1521 में यहाँ पे पहुँचा है। तो मैगेलन ने ये वाला रूट ना लेके, जैसा कि आप लोगों ने ऊपर देखा कि वास्को डिगामा और डियास दोनों इस रूट से आए थे, लेकिन जो मैगेलन है उसने यहाँ से क्या किया, ये वाला रूट ले लिया। और यहाँ से जब वो आया तो इस तरफ से, क्योंकि जो हमारी पृथ्वी है वो कैसी है, गोल है, तो जो इधर से जाएगा वो कहाँ से निकलेगा, डायरेक्ट यहाँ से निकलेगा। तो इधर से वो बाहर निकला है, तो 1521 में वो क्रॉस करता हुआ इधर आ गया, और वो मैगेलन क्या हो गया, इधर उसकी डेथ हो गई, यहाँ पर उसकी डेथ हो गई। अब ध्यान से देखिए उसने क्या किया, यहाँ से उसे इंडिया तो मिला नहीं मैगेलन को, और वो फिफ्टीन ट्वेंटी, ट्वेंटी टू में उसके जो क्रू थे, उसके जो साथी थे, वो लोग कहाँ से कहाँ निकल लिए, वो वापस चले गए, इधर आ गए, ठीक है। तो मैगेलन आप लोगों को याद हो, हो गया होगा कि मैगेलन इधर से निकला और 1521 में, और यहाँ से एंटर, एंट्री ली उसने प्रशांत महासागर के नेक्स्ट एरिया से, यहाँ से दूसरे पार्ट से, ये फर्स्ट इधर से शुरू हुआ और इधर से वो अंदर और ऑस्ट्रेलिया के ऊपर से निकलता हुआ यहाँ पे मैगेलन की क्या हो गई थी, डेथ हो गई थी, और उसके क्रू यहाँ से वापस आ गए थे।
नेक्स्ट है आपका कोलंबस, जो मैंने आप लोगों को अभी बताया कि जो क्रिस्टोफर कोलंबस था उसका जो चार्ट है वो कैसा है। क्रिस्टोफर कोलंबस ने आ, कोशिश तो की थी कि वो इंडिया के लिए रूट ढूंढे, लेकिन जैसा मैंने आप लोगों को बताया कि शुरुआत में जैसे वास्को डी गामा इधर से नीचे आके इधर पहुंच गया था, मैगेलन ने क्या किया, यहाँ से स्पेन से निकला और इधर से चला गया। लेकिन यहाँ से कोलंबस ने क्या किया, कोलंबस यहाँ से गया और यहाँ से उससे वापस आ जाना पड़ा, मीन्स वो वापस आ गया। और और उसे लगा कि मैं, मुझे इंडिया मिल गया है, लेकिन वो वहीं से वापस चला गया था। तो जब भी आप कोलंबस को ध्यान दीजिए तो कोलंबस इस तरह से एट बनाता है या इन्फिनिटी बनाता है साइन और वापस चला जाता है। सेकंड टाइम, पहली बार तो वो 1492 में आया था और फोर्टीन नाइन्टी थ्री में वो वापस चला गया था। सेकंड टाइम वो 1502 टू 4 में उसने फिर से वो इधर से आकर वापस चला गया था। यहाँ पर मैंने आप लोगों को बताने के लिए कई बार दिमाग में होता है कि ये केप ऑफ गुड होप क्यों कहा जाता है, जैसा मैंने आपको पीछे भी बताया, तो उसे क्लियर करने के लिए यहाँ पे ये केप टाउन है, तो केप टाउन की वजह से इसे केप ऑफ गुड होप बोला जाता है। और केप अगुलहास एक जगह है। अब ये मैंने क्यों पर्टिकुलर अपने लिए लिखा था, वो इसलिए लिखा था क्योंकि जब आप बाद में ज्योग्राफी पढ़ेंगे तो आपको जो अगुलहास की धारा है वो याद हो जाएगी। जब आपको ये अगुलहास वर्ड याद रहेगा तो आपको कन्फ्यूजन नहीं होगा कि ये अगुलहास की धारा इसे क्यों कहा जाता है, क्योंकि ये जो है आप लोगों का, ये आप लोगों का जगह का नाम क्या है, केप अगुलहास इसकी जगह है, इसलिए इसको केप ऑफ अगुलहास बोला जाता है। तो जैसा मैंने आप लोगों को कहा, जितना ज़्यादा आपको ज्योग्राफी याद होगा, धीरे धीरे हायर लेवल पे आपको हिस्ट्री भी उतनी अच्छी याद हो जाएगी, बाकी चीज़ें भी अच्छी तरीके से याद हो जाएंगी। और इसी पॉइंट को, जो ये वाला पॉइंट है, इसे केप पॉइंट बोला जाता है और केप हॉन्क्लिप ये जगह का नाम है। उसके अलावा मैंने यहाँ पे आप लोगों के लिए एक पॉइंट है कि Columbus seeks Indies creates link with the Americas, और वो क्या कर देता है, अमेरिकास और इंडीज़ का के बीच में लिंक बनाता है। नेक्स्ट है आप लोगों का इंग्लैंड। अब इंग्लैंड से कौन-कौन हमारे यहाँ आए थे, तो यहाँ पे है आप लोगों का सर फ्रांसिस ड्रेक और जॉन कैबट। ये आप लोगों का उस टाइम पे आए थे जब सभी लोग इधर आ रहे थे वास्को डी गामा के टाइम। अब जो फ्रांसिस ड्रेक है वो है कहाँ के, इटली के, और जॉन कैबट वो इंग्लैंड के ही हैं। जॉन कैबट ने दो ट्राई की थी और यहीं से यहीं से वो क्या हो गए थे, वापस चले गए थे। ये उनका अपना रूट बना था और दो बार उन्होंने ट्राई किया था 97 और 98 में। लेकिन जो जॉन आ, कौन है आपका, ड्रेक हैं, उनका जो रूट है वो आप लोगों का इंग्लैंड से होते हुए नीचे, वो अमेरिका से होते हुए यहाँ से निकलकर और प्रशांत महासागर से सीधे निकलते हुए, तो अब ये वाला रूट आप लोगों को ध्यान आ रहा होगा, यही रूट आप लोगों का किसका था, मैगेलन का। और मैगेलन की यहीं कहीं डेथ हो जाती है, लेकिन जो ड्रेक है वो निकलते हुए नीचे से केप ऑफ गुड होप होते हुए वापस चले गए। तो ये उन्होंने रूट फाइंड आउट किया था, ठीक है। तो इन्हीं रूट्स के जरिए जो किंग्स थे वो अपनी नेक्स्ट प्लानिंग्स किया करते थे। फ्रेंच की बात करें तो फ्रेंच अपने, उन्होंने क्या किया था, क्यूबेक तक आए थे जो कार्टियर थे, और कार्टियर अपना फ्रेंच से सीधे क्यूबेक तक आए थे। उन्होंने ये वाला रूट अपने लिए फाइंड आउट किया था। नीदरलैंड से, नीदरलैंड से एबल टस्मान आए थे, या हम कहें नीदरलैंड या हॉलैंड, यहाँ से जो एबल टस्मान थे वो आगे निकले। और लेकिन इनकी जो जर्नी शुरू हुई थी वो कहाँ से हुई थी, ये बैटेविया से हुई थी। अब बैटेविया कहाँ था, सिक्सटीन थर्टी थ्री में उन्होंने ज्वाइन किया था डच ईस्ट इंडिया कंपनी को, और उसे बैट, बैटेविया तक भेज दिया गया था। अब जो बैटेविया है उसे आप लोग देखेंगे तो आ, उसकी लोकेशन ये है आपकी, इंडिया के इधर अगर आते हैं आप म्यांमार से आगे चलते हुए तो यहाँ पर आप लोगों को कौन मिलेगा, यहाँ पे आपको मिलेगा बैटेविया। और बैटेविया से उन्होंने अपनी जर्नी की शुरुआत की थी, लेकिन उन्होंने अपना पूरा इस तरह से आगे चले और यहाँ तक जब वो पहुँचे थे तो यहाँ से इसे बोला जाता है टस्मान सी भी बोला जाता है, क्योंकि इन्होंने इसे फाइंड आउट किया था, और इसको टस्मानिया बोला जाता है। तो तस्मानिया इसलिए बोला जाता है क्योंकि एबल टस्मान ने इसे फाइंड आउट किया था। ये यहाँ तक वो पहुँचे थे। तो यहाँ से ऊपर होते हुए वो फिजी गए और फिजी से वापस ईस्ट इंडीज़ से वापस होते हुए अपना बैटेविया। तो ये जो रूट था ये एबल तस्मान का रूट था। तो फाइनली आप लोगों को ज़्यादातर रूट जो भी हैं, अब आप लोगों को जब आप बुक में पढ़ेंगे तो ये सारे रूट आपके माइंड में बिल्कुल क्लियर रहेंगे कि कौन-कौन से लोग कहाँ-कहाँ से होते हुए चले थे। आपका कन्फ्यूज़न नहीं रहेगा कि कौन से, मतलब कुछ चीज़ें आप लोगों को डायरेक्टली याद नहीं करनी पड़ेंगी, देखकर ही आप लोगों को याद हो जाएंगी। तो अब आगे चलते हैं, वास्को डिगामा के बारे में देखते हैं, उनके बारे में कुछ अब हम डिटेल्स देखेंगे। तो ये सबसे पहली तो चीज़ है, हम लोगों ने देख लिया कि ये पुर्तगाल से आए हुए थे और केप ऑफ गुड होप से होते हुए, और इन्हें एक आदमी मिला था वहाँ पे जो जिसका नाम था अब्दुल मुनीक। और अब्दुल मुनीक जो थे वो कौन थे, एक गुजराती व्यापारी थे, ठीक है, गुजराती व्यापारी थे। और अब्दुल मुनीक ही उनको यहाँ तक कालीकट बंदरगाह और कालीकट बंदरगाह में बंदरगाह तक जब लाए थे तो वहाँ पर एक जगह का नाम है कप कडान। कप कडान जगह पर वो उनको लेकर आते हैं। ये बात कब की है? 1498 की, 17 मई 1498 तक आए थे। केप ऑफ गुड होप इसलिए लिखा है मैंने क्योंकि केप ऑफ गुड होप जगह का नाम है, उधर से होते हुए वो आए थे, तो आप लोगों को याद रहेगा। और जमोरिन जो थे उस टाइम पे वहाँ के शासक थे। उस जगह के शासक का नाम क्या था? जमोरिन था। और जमोरिन ने काफ़ी अच्छा स्वागत किया था किसका? वास्को डिगामा का। उन्हें नहीं पता था कि पुर्तगाली, पुर्तगालियों के बारे में एक और बात बता दूं मैं आप लोगों को कि आ, हिंदुस्तान से जो सबसे लास्ट में 1962 में, जबकि हम लोग 47 में ही क्या हो गए थे, इंडिपेंडेंट हो, हो चुके थे, आ, फ्री हो गया था आ, इंडिया, लेकिन फिर भी 1962 तक गोवा जो था इंडिया का, उसे क्या नहीं किया गया था, फ्री नहीं किया गया था पुर्तगालियों के द्वारा। वहाँ आर्मी भेजकर गोवा को फ्री करवाना पड़ा था। तो 1962 में, तो कई बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो औपनिवेशिक जो शक्तियाँ थी, जो यूरोपियन पावर्स थे, वो यहाँ पर आए थे और लास्ट में किसने इस जगह को छोड़ा था, तो लास्ट में जो था वो गोवा छोड़ा था पुर्तगालियों ने, ठीक है। तो आप लोगों को ये भी याद रखना है। इसके अलावा आप लोग याद रख सकते हैं पी जो इसका सीक्वेंस है, कंपनियां जो आई थी, तो आप लोग याद रख सकते हो P D E D F, और स्वीडिश अगर एस करना है आपको तो P D E D F, ये आपका क्या होगा, आगमन के लिए कंपनियों के आगमन का क्रम, आ, क्रम आपको ये मान के चलना P D E D F. अब चलते हैं यहाँ से आगे कि पुर्तगालियों ने क्या-क्या किया, और एक ही सामने आप लोगों को ये माइंड मैप और टेक्निक से आप लोगों को ये याद हो जाएगा। तो पुर्तगाली कौन, पुर्तगालियों ने जो सबसे पहले अपनी प्रथम फैक्ट्री बनाई थी वो कौन सी थी, कोचिन में बनाई थी, और ये जगह का नाम था कोलम 1503 में। तो ध्यान दीजिए कि अभी हम बात कर रहे थे कि 1498 में ये लोग आए थे और 1503 मतलब इन्होंने पाँच साल बाद ही अपनी फैक्ट्री कहाँ पे, कोचिन या कोलम में बना ली थी। उसके बाद में जो सबसे पहले यहाँ पे जो पावरफुल उनका हम बोले वास्तविक जो संस्थापक था जिसने यहाँ पे इस्टेब्लिश किया था पुर्तगाली पावर को, वो था आपका Francisco de Almeida. Francisco de Almeida वास्तविक संस्थापक माना जाता है किसका, पुर्तगाली शक्ति का यहाँ पर इंडिया में। और इसने कुछ काम किए थे जो इम्पोर्टेंट है। सबसे पहले जो पुर्तगाली आए थे उन्होंने गोवा में अपना अधिकार किया था। उसके बाद मलक्का स्ट्रेट पर उन्होंने अधिकार किया था और फिर उन्होंने हारमुज पर भी अधिकार कर लिया था। तो हारमुज कहाँ पर है? आप लोगों को छोटा सा मैप बनाकर मैं आप लोगों को इसी तरह से, ये आपका इंडिया है और इधर अगर आप जाएंगे तो ये जो यहाँ पर स्ट्रेट आप लोगों को दिखती है, ये स्ट्रेट आपकी हारमुज स्ट्रेट है। तो उन्होंने हारमुज स्ट्रेट पर भी क्या कर लिया था, कब्जा कर लिया था। इधर मलक्का स्ट्रेट पर भी उन्होंने क्या कर लिया था, कब्जा कर लिया था। तो ये जो स्ट्रेट होती थी, यहीं से क्या होते थे, व्यापार होते थे। तो जो भी लोग इधर उधर जाते थे, ये लोग उनको क्या कर लेते, रोक लेते थे। तो देखिए उन्होंने क्या किया था कि फिफ्टीन ज़ीरो नाइन में जो फ्रांसिस्को डी अल्मीडा था, देखिए दिमाग में एक चीज़ दिमाग में बिठा के रखिए कि ये सारा जितना गेम हो रहा है, चाहे पुर्तगीज़ आए हैं, स्पेन से आए हैं, इंग्लैंड से आए हैं, ये सारे लोग यहाँ पर अपनी पावर के साथ में आए हुए हैं और क्या करना चाह रहे हैं, बिजनेस करना चाह रहे हैं। तो हर वो हथकंडा अपनाते हैं बिजनेस करने के लिए जो उनके लिए ईजी है, ज़्यादा प्रॉफिट हो सकता है। तो उन्होंने हारमुज पर अपना, अभी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा हारमुज कहाँ पर है, आ, लेकिन मैंने आप लोगों को थोड़ा सा आइडिया दे दिया है। तो ये हारमुज इंडिया के इधर से भी उन्होंने ब्लॉक कर दिया, यहाँ मलक्का वाला भी ब्लॉक कर दिया है, मीन्स अपना अधिकार कर लिया है। तो 1509 में पहली चीज़ तो फ्रांसिस्को डी अल्मीडा आपको दिखा यहाँ पे, तो ये कौन सा आपका फर्स्ट गवर्नर जनरल है, इसी ने ब्लू वाटर पॉलिसी बनाई थी। तो कई बार पूछा जाता है आप लोगों को ब्लू वाटर पॉलिसी किसने बनवा बनाई थी, तो पुर्तगाली थे और फ्रांसिस्को डी अल्मीडा। तो ब्लू वाटर पॉलिसी क्या थी इनकी, सिंपली कि अगर आप लोगों को कुछ भी आ, अपने जो नाव हैं, जहाज़ हैं, उनको लेके जाना है तो आप लोग क्या कर, क्या करेंगे, इनको अपना कर देंगे या पैसा देंगे और आप लोग बारूद या जो काली मिर्च सबसे ज़्यादा बेची जाती थी उस टाइम, उसे आप लेके नहीं जा सकते। तो फर्स्ट ये गवर्नर जनरल आपका फ्रांसिस्को डी अल्मीडा है। और 1509 में इन्होंने मिस्र और तुर्की और गुजरात तीनों की संयुक्त सेना को हराकर इन्होंने दीव पर, जो नीचे दमन दीव है, ये इधर आप लोगों को दीव मिलेगा, तो दीव पर उन्होंने अधिकार कर लिया, यहाँ मलक्का स्ट्रेट पे कर लिया है, यहाँ हारमुज पर अधिकार कर लिया। तो आप देख सकते हैं कि इस एरिया में पुर्तगाली कितने स्ट्रांग हो चुके हैं। अब उन्होंने क्या करना शुरू कर दिया, भारतीयों की भी उन्होंने भर्ती की और साथ ही साथ उन्होंने भारतीय स्त्रियों से भी विवाह करना शुरू कर दिया, शादियाँ शुरू कर दी और आदिल शाह से उन्होंने गोवा भी जीत लिया। अब ये जो एरिया है यहाँ पे उन्होंने ये वाला एरिया, तो आप लोग देख सकते हैं हारमुज, मलक्का, दीव। अब दीव में उन्होंने तीनों को, ये देखिए मिस्र, तुर्की और गुजरात, तीनों की सेनाओं को हराकर इसको जीता था दीव को। और यहाँ पे गोवा को उन्होंने किससे जीता है, आदिल शाह से उन्होंने जीत लिया। मलक्का पर नियंत्रण ये मैं आप लोगों को बता चुका हूँ। आगे चलते हैं।
जो पुर्तगाली हैं उनके बारे में एक दो चीज़ें और आप लोग देख लीजिए कि नीनो डी कोना, ये इसने गोवा को औपचारिक अपनी राजधानी बनाया था और उन्होंने कुछ बस्तियाँ यहाँ पर बसा दी थी, जो सैंथोमी ये मद्रास में है, हुगली बंगाल में और दीव में उन्होंने बस्तियाँ बनाई थी। मसूद शाह ने इनको चटगांव और सतगांव दिया था। अकबर ने इन्हें हुगली में कंपनी के अधिकार दे दिए थे और शाहजहाँ ने इनसे हुगली वापस छीन लिया था। तो ध्यान दीजिए, अकबर ने हुगली दिया है और हुगली वापस किसने छीना है? शाहजहाँ ने। किससे? पुर्तगालियों से। अब अगर हम बात करें कि इनके जो पतन था या इनके, इनका जो शासन था ये ख़त्म हुआ इंडिया में, इसके रीज़न कौन-कौन से थे? तो इसका पहला रीज़न तो ये था कि इन्होंने स्त्रियों से विवाह किया और जो लोग यहाँ आए उन्हीं का उन्होंने धर्मांतरण कर लिया, या तो हिंदू हो गए या मुसलमान हो गए, तो इस तरह से उनका धर्मांतरण होने लग गया। तो उनकी जो अपनी हम कहें कि एक शक्ति थी वो धीरे-धीरे कम होनी शुरू हो गई। प्रशासन में अकुश-, अकुशलता और धीरे-धीरे जो इनका प्रशासन था ये भी ढीला होना शुरू हो गया, भ्रष्टाचार होने लग गया और उसके बाद इसके बाद ये थोड़ा सा सैन्य चुनौतियों क्या हो गई थी, ज़्यादा हो गई थी। धीरे-धीरे यहाँ पर अभी हम देखेंगे कि इंग्लैंड से जो हैं लोग आना शुरू हो गए और डच लोग आने शुरू हो गए, डच, नीदरलैंड, ये सभी लोग आने लग गए। और जब ये लोग आना शुरू हुए तो ये काफ़ी इंगेज हो गए और धीरे-धीरे इनकी शक्तियाँ कम होने लग गई। इन्होंने एक चीज़ कार्टेज अर्मेडा काफिला का निर्माण किया था और इसके ज़रिए जो ये काफिला था, कार्टेज अर्मेडा काफिला, पूछा जाता है किसने किया, तो ये पुर्तगालियों ने किया था और इन्होंने समुद्री व्यापार पर अपना नियंत्रण स्थापित करना शुरू कर दिया था। किससे? कार्टेज अर्मेडा काफिला से। अब बात करते हैं डच, ये कहाँ से आए थे? नीदर या हॉलैंड से आए थे। United East India Company of Netherland, इनकी कंपनी का नाम क्या है? United East India Company of Netherland. और इन्होंने प्रथम जो फैक्ट्री बनाई थी डच ने, वो बनाई थी आपकी मछलीपट्टनम में। आ, प्रथम फैक्ट्री कब बनाई थी? 1605 में। आ, अगर आप देखेंगे कि दिमाग में बिठाते चलिए कि ये हो गया आपका जब पुर्तगाली यहाँ पर आए थे वास्को डी गामा, उसके बाद उन्होंने 1503 में अपनी पहली फैक्ट्री वहाँ पर बना ली थी। लेकिन ये कब आ रहे हैं आपके डच? ये 1605 में आ रहे हैं। तो मछलीपट्टनम में पहली फैक्ट्री 1605 में इन्होंने बनाई थी। कॉर्नेलिस डाउटमैन, ये इनका प्रथम दल यहाँ पर आया था। और बंगाल पीपली में क्या किया था इन्होंने? बंगाल पीपली में ये सबसे पहले आए थे।
तो बंगाल में कौन सी है? पीपली। लेकिन जो प्रथम अगर पूछा जाए प्रथम बंगाल में कौन सी है तो वो जगह थी आपकी पीपली में, और मसूलीपट्टनम में उनकी पहली, या इसके कई जगह मसूलीपट्टनम भी बोला जाता है, मसूलीपट्टनम प्रथम फैक्ट्री उन्होंने 1605 में बनाई थी। अब इनके लिए जो माइंड मैप है उसे एक बार देख लेते हैं कि जो डच थे इनका जो मुख्यालय था वो कहाँ पर बनाया था इन्होंने? पुलिकट में बनाया था, फर्स्ट बनाया था। नागपट्टनम में उन्होंने सिक्सटीन जीरो, सिक्सटीन नाइन्टी में बनाया था। सूती वस्त्र को निर्यात वस्तु इन्होंने बनाया था। तो सबसे पहले अगर पूछा जाए कि जो सूती वस्त्र को निर्यात की वस्तु बनाया था तो किसने बनाया था, तो वो डच लोग थे। उन्होंने सबसे पहले सूती वस्त्र को निर्यात की वस्तु मतलब उसको एक्सपोर्ट करना शुरू किया था। और दूसरी चीज़ जो व्यापार था, व्यापार उनका सहकारिता आधारित था। सहकारिता आधारित मीन्स हम कह सकते हैं कोऑपरेटिव टाइप ना उनका व्यापार होता था। जो कारखाने उन्होंने बनाए थे तो सबसे पहला कारखाना मैंने अभी आप लोगों को बताया कि मसूलीपट्टनम में बनाया था उन्होंने। दूसरा कारखाना उनका पत्तोपोली, ये निजामपत्तनम में बनाया था उन्होंने। और तीसरा जो था वो पुलिकट में बनाया था। उनके अन्य जो थे वो चिंसुरा, सूरत और कोचीन में थे। तो चिंसुरा, डच से चिंसुरा याद रखिए क्योंकि डच से रिलेटेड काफ़ी बार ये वाला जो ऑप्शन होता है चिंसुरा, ये ऑप्शन में बहुत बार पूछा जाता है। उन्होंने फोर्ट बनाए, तो दो फोर्ट जो थे उनके कौन-कौन से थे, वो एक तो उन्होंने चिंसुरा में ही बनाया था, उसका नाम था गुस्ताबुस फोर्ट, ये 1653 में उन्होंने बनाया था। और दूसरा फोर्ट उन्होंने कोची में बनाया था, ये फोर्ट विलियम है, और फोर्ट विलियम इन्होंने बनाया था 1663। तो पूछा जाता है ये, तो इसमें जो 15, ये देखिए आप, एक तो है आपका 53 और एक है आपका 63, तो इनमें 10 साल का क्या है डिफरेंस है, सिंपल। तो आपको 53 63 आप लोगों को याद रखना है, किसके लिए, डच के लिए आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। इनकी अगर विजय की बात करें तो इन्होंने मसाला द्वीप इंडोनेशिया पुर्तगालियों से जीत लिया था। अब मसाला द्वीप, द्वीप उस टाइम किसको बोला जाता था, इंडोनेशिया को बोला जाता था, ठीक है। थोड़ा सा इसे सेट कर लो, कर लेते हैं। उसके बाद आता है, तो आप लोग देख सकते हैं कि पुर्तगाली, पुर्तगालियों की जो शक्ति है वो कम होती जा रही है। वो इसी वजह से होती जा रही है कि बाद में डच से उन्हें कंपटीशन मिलना शुरू हो गया और ब्रिटेन से, अंग्रेज़ों से उन्हें कंपटीशन मिलना शुरू हो गया था। तो पुर्तगालियों से जो इंडोनेशिया है उसे उन्होंने छीन लिया और मलक्का और सीलोन दोनों उन्होंने जीत लिया था। तो देखिए मलक्का सबसे पहले किसने जीता था, पुर्तगालियों ने जीता था। पुर्तगीज़ ने अपने अंडर में रखा हुआ था मलक्का, लेकिन बाद में उन्होंने जो सिलोन है श्रीलंका और मलक्का दोनों को जीत लिया और जकार्ता को जीता और नया नगर उन्होंने बैटेविया बनाया था, ठीक है। तो नया नगर कौन सा, बैटेविया उन्होंने बनाया था। जो हमने ऊपर देखा कि डच के जो भी आते थे वो कहाँ से आते थे? बैटेविया। तो तस्मान ने अपनी जो जर्नी शुरू की थी वो बैटेविया से ही शुरू किया था। और डच को औरंगजेब ने थ्री पॉइंट फाइव परसेंट वार्षिक कर पर बंगाल, बिहार और उड़ीसा का व्यापार का अधिकार दे दिया था। मीन्स औरंगजेब ने डच लोगों को ये कहा कि आप मुझे थ्री पॉइंट फाइव परसेंट इतना क्या कर दीजिए, जो भी आप अर्न करोगे उसका ईयरली आप इतना परसेंटेज दे दोगे अगर मुझे, तो आप लोग कहाँ कर सकते हो, बंगाल, बिहार और उड़ीसा में अपना व्यापार कर सकते हो। अब बात आती है कि इनके भी पतन जो भी यहाँ पर आए उनका कुछ ना कुछ, उनके अंदर कुछ कमियाँ थी। तो सबसे पहले है कि कंपनी पर सरकार का अधिकार, जो कंपनी थी उसके सारे अधिकार किस पे थे, जो नीदर नीदरलैंड थे, हॉलैंड था, वहाँ पर डायरेक्टली वो इस कंपनी को क्या कर रहे थे, इनकी कंपनी को कंट्रोल कर रहे थे। और फिर अगेन भ्रष्टाचार, जहाँ भ्रष्टाचार होगा वो ख़त्म होगी वो कंपनी। अयोग्य प्रशासक, भारत से अधिक रुचि और मसाला द्वीप व श्रीलंका में। तो अब देखिए जो उन्होंने मसाला द्वीप और श्रीलंका में अपना ज़्यादा टाइम स्पेंड किया, इसलिए उनका पतन हुआ। क्यों? क्योंकि जो इंडिया था यहाँ उन्होंने इसमें ज़्यादा इंटरेस्ट लिया इस एरिया में, और दूसरा उन्होंने श्रीलंका में ज़्यादा इंटरेस्ट लिया। अब इसकी वजह से जो था, जो मेन लैंड था इंडिया का, वो इनके हाथ से जाता रहा। और लास्ट में जो है वो है आपका बेडरा का युद्ध, ये 1759 में हुआ था। और बेडरा के युद्ध में वो अंग्रेज़ों से हार गए और इसके बाद वापस बैक नहीं कर पाए। तो इसमें आप लोगों को याद रखना कि बेडरा का जो युद्ध हुआ था वो सिक्स सेवनटीन फिफ्टी नाइन में हुआ था और डच लोग इसमें हार गए थे। यहाँ पे छोटा सा मैंने एक मैप का एरिया आप लोगों के लिए रखा हुआ है कि जो बैटेविया है वो बैटेविया ये है आपका, आप लोगों को याद रखना है कि ये आप लोगों का क्या है, बैटेविया था। तो डच लोग यहाँ पर थे। सो फाइनली हमने काफ़ी सारा डिस्कशन किया, होपफुली कि इस डिस्कशन से आपका चीज़ें क्लियर हुई होंगी। और मैंने ब्रिटेन के बारे में अभी या ब्रिटिश के बारे में डिस्कशन नहीं किया इस वीडियो में, क्योंकि वो डिस्कशन आपका 1947 तक चलेगा, तो हम उसे पूरा पढ़ेंगे आधुनिक भारत में। और मॉडर्न हिस्ट्री का जो पार्ट है उसे मैं आपको मैप प्लस डिस्कशन और पिक्चराइजेशन और चौथा जो है आप लोगों का इम्पोर्टेंट, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि माइंड मैप टेक्निक्स जो हैं, तो इन चार तरीके से मैं आप लोगों की ये सारी चीज़ें इफेक्ट भी क्लियर कर, करता हुआ चलूँगा। तो होपफुली कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। In case you want to join the classes, you can directly contact me on my WhatsApp. Thank you, see you in next video.